हेलो दोस्तों, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम लेकर आ चुके हैं आपके लिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, कक्षा 9 का विज्ञान का पेपर। तो आपको दोबारा बोल रहे हैं, जिन्होंने पुराने वीडियो नहीं देखे हैं वो देख लो। हमारे करवाए वीडियो के अंदर से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं और हर सब्जेक्ट के अंदर से आ रहे हैं, तो आप सारे वीडियो को देख लें, इस वीडियो को भी देखें, पुराने वीडियो को देखते जाएं, उनको छोड़ना नहीं है, एक एक वीडियो को देखना है। और आइए स्टार्ट करते हैं। एक एक प्रश्न के उत्तर आपको बताए जाएंगे, उसकी टेंशन ना करें, बस आप याद करते जाएं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें। पहला प्रश्न है आपका, कोबाल्ट का प्रतीक है, तो कोबाल्ट का प्रतीक है ऑप्शन नंबर सी, स्मॉल ओ आएगा और कैपिटल सी आएगा। इस तरीके से याद रखना है आपको। ऑप्शन नंबर ए आपको नहीं करना है, ऑप्शन नंबर सी करना है आपको, कोबाल्ट का प्रतीक। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ये थी, ये करने वाले वैज्ञानिक थे जेम्स चैडविक। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, कोशिका की सभी उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण कौन करता है? तो यह करता है आपका केंद्रक। नेक्स्ट है, ग्रंथियों का निर्माण किस ऊतक से होता है? तो ग्रंथियों का निर्माण हमारा होता है, इसमें जो आपका आंसर आएगा वह आएगा एपिथेलियमी ऊतक के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, वेग में, वेग से परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो वेग में, ये वेग नहीं आएगा, वेग में आएगा इधर, वेग में परिवर्तन की दर को कहते हैं त्वरण। नेक्स्ट है, कोशिका का शक्ति गृह, कई बार रटाया क्वेश्चन है। माइटोकॉन्ड्रिया क्वेश्चन नंबर 5 भी कई बार करवाया हुआ है, इसके अलावा 4 भी कई बार करवाया हुआ है, 4 5 6 कई बार करवाया क्वेश्चन है। 7 नंबर है, निम्न में से बल का मात्रक नहीं है, तो न्यूटन है, डाइन है, पाउंड है, जूल बल का मात्रक नहीं है। जूल किसका मात्रक है? ऊर्जा का। जूल किसका मात्रक है? ऊर्जा का। रट लेना है। कार्य और ऊर्जा, इसमें आपको बहुत डाउट रहेगा, इसलिए रट लेना है। ऊर्जा का मात्रक जूल और कार्य का मात्रक वॉट और बल का मात्रक न्यूटन या फिर डाइन, इस तरीके से याद रखना है। ध्वनि की चाल सबसे ज़्यादा किसमें होती है? ठोस के अंदर। तो अब देखिए, पानी ये द्रव हो गया, लोहा क्या हो गया? ठोस। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर रहेगा। और सातवें क्वेश्चन के अंदर आपका क्या आंसर आएगा? जूल। नेक्स्ट है, खरीफ की फसल, सोयाबीन, अरहर, मक्का तीनों ही खरीफ की फसल हैं, तो ऑप्शन नंबर द आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट है, ऊर्जा का मात्रक है, तो ऊर्जा का मात्रक क्या है? जूल। लेकिन यहाँ ऑप्शन में जूल नहीं दे रखा, तो यहाँ हम देखेंगे दूसरा क्या हो सकता है, तो दूसरा हो सकता है एक कितने समय में किया गया कार्य ऊर्जा, तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर द वाट इंटू सेकंड, ये आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो इसके आंसर जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे whatsapp group का लिंक है, जाइए जाकर ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको फिर भी किसी सब्जेक्ट में डाउट रहता है तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven eight double seven eight nine double six four eight. इस पर आपको मैसेज करना है कोई भी डाउट होने पर। पहला क्वेश्चन है आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन का, बर्फ़ का गलनांक होता है। तो बर्फ़ का गलनांक है जीरो डिग्री सेल्सियस, या फिर कह सकते हैं आप दो सौ तिहत्तर केल्विन, दोनों में से कुछ भी कर देना है। नेक्स्ट है कार्बन डाइऑक्साइड व ऑक्सीजन कोशिका झिल्ली के आर पार किस प्रक्रिया के द्वारा आ जा सकता है? तो इसका उत्तर क्या रहेगा? इसका उत्तर रहेगा आपका विसरण। लिखते जाएं आंसर, इसका उत्तर रहेगा आपका विसरण प्रक्रिया के द्वारा। नेक्स्ट है रक्त एक प्रकार का खाली जगह ऊतक है, कई बार करवाया क्वेश्चन है, रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। नेक्स्ट है आपका एक समान चाल के लिए समय के साथ तय की गई दूरी का ग्राफ क्या होता है? तो दूरी का ग्राफ होता है आपका एक सीधी रेखा। नेक्स्ट है वह अवस्था जब वस्तु का भार शून्य हो जाता है तो क्या कहलाती है? वह कहलाती है भारहीनता। लिखते जाएं, भारहीनता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तत्वों के नामों के संक्षिप्त रूप को क्या कहलाते हैं? वह कहलाते हैं प्रतीक। क्या कहलाते हैं? प्रतीक। एक क्वेश्चन छूट गया है, किया गया कार्य बल तथा विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? गुणनफल के बराबर होता है। नेक्स्ट है ऋणात्मक त्वरण क्या कहलाता है? तो यह क्या कहलाता है? मंदन। ऋणात्मक त्वरण मंदन कहलाता है। नेक्स्ट है विस्थापन में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो विस्थापन में परिवर्तन की दर को कहते हैं वेग। नेक्स्ट है ओजोन का सूत्र क्या है? ओजोन का सूत्र है ओ थ्री। नेक्स्ट है अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, जिसमें आपसे पहला प्रश्न पूछा है कौन से समस्थानिक का उपयोग घेंघा रोग के उपचार में किया जाता है? तो किसके समस्थानिक? आयोडीन के समस्थानिक। नेक्स्ट है क्रोमोसोम किसके बने होते हैं? तो क्रोमोसोम बने होते हैं डीएनए और प्रोटीन के। किसके? डीएनए और प्रोटीन के बने होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, नारियल का रेशा किस प्रकार, किस ऊतक का बना होता है? तो नारियल का रेशा बना होता है दृढ़ ऊतक का। किस ऊतक का? दृढ़ ऊतक का, दृढ़ ऊतक। नेक्स्ट है खरपतवार किसे कहते हैं? तो ऐसे अवांछित पौधे जिनकी हमें आवश्यकता नहीं होती, वो खरपतवार कहलाते हैं। हमारे जो गेहूं, बाजरे या कोई भी फसल होती है उनमें जो घास फूस होती है जिसको उखाड़ते हैं हम, वो खरपतवार कहलाती है, उनका कोई काम नहीं होता है। तो ऐसे अवांछित पौधे जिनकी आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है, गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी किसके द्वारा मापी जाती है? तो ये मापी जाती है ओडोमीटर। लिख लीजिए किसके द्वारा? ओडोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट है आपका संवहन ऊतकों के नाम लिखिए। तो संवहन ऊतकों के नाम है संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक, तंत्रिका ऊतक, एपिथेलियमी ऊतक। नेक्स्ट है, ध्वनि तरंगें किस प्रकार की तरंगें होती हैं? तो ये होती हैं आपकी यांत्रिक तरंगें। किस प्रकार की तरंगें? यांत्रिक तरंगें। नेक्स्ट है, चंद्रमा किसकी परिक्रमा करता है? आप सभी को पता है चंद्रमा करता है पृथ्वी की परिक्रमा। अब है आपके यहाँ लघुत्तरात्मक प्रश्न, बड़े प्रश्न हैं तो इनको करवाना पॉसिबल नहीं होगा, आप खुद भी जानते हैं, तो आपको क्वेश्चन बताने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है इसके अंदर, यानी कि चार नंबर क्वेश्चन, पशुपालन के क्या लाभ हैं? पाँच नंबर है, आर्किमिडीज का सिद्धांत लिखो। छः नंबर है, गर्मियों में लोग फर्श व छत पर जल छिड़कते हैं क्यों? सात नंबर है, गति क्या है? दैनिक जीवन में गति के दो उदाहरण दीजिए। आठ नंबर है, दैनिक जीवन में बल के दो उदाहरण दीजिए। नौ नंबर है, मिश्र धातु किसे कहते हैं? दस नंबर है, द्रव्यमान संरक्षण का नियम लिखो। ग्यारह नंबर है, चाल तथा वेग में दो अंतर लिखो। नेक्स्ट है, संयोजकता किसे कहते हैं? तेरह नंबर है, अमीबा अपना भोजन कैसे प्राप्त करता है? चौदह नंबर है, जंतुओं में पाए जाने वाले विभिन्न ऊतकों के नाम लिखिए। पंद्रह नंबर है, उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं? अब है आपके खंड से, जिसमें उत्तर सीमा आपकी रहेगी सौ शब्द। सोलह नंबर प्रश्न है, पदार्थ की गैस अवस्था की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। सत्रह नंबर है, भौतिक व रासायनिक परिवर्तन में अंतर स्पष्ट करिए। अठारह नंबर है, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के मुख्य बिंदु लिखिए। उन्नीस नंबर है, समस्थानिक किसे कहते हैं? समस्थानिकों के दो उपयोग लिखो। बीस नंबर है, जब कोई व्यक्ति चलती हुई रेलगाड़ी से कूदता है तब वह मुंह के बल आगे की ओर क्यों गिर जाता है? इक्कीस नंबर प्रश्न है, एक लैंप एक हज़ार जूल विद्युत ऊर्जा दस सेकंड में व्यय करता है, इसकी शक्ति कितनी है? अब है आपके दीर्घोत्तरात्मक प्रश्न। प्रश्न संख्या बाईस है आपके, पादप कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए तथा इसके चार कोशिकांगों का वर्णन करो। अथवा अंतर्द्वयी जालिका किसे कहते हैं? चिकनी अंतर्द्वयी जालिका व चिकनी अंतर्द्वयी जालिका में चार अंतर लिखो। यहाँ पर दोनों एक ही हो गए तो एक को आप चिकनी कर लीजिएगा, दूसरा जस्ट इसका उल्टा होगा, दोनों चिकनी नहीं होंगी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए एवं वर्णन कीजिए, न्यूरॉन के कार्य लिखो।
अथवा जटिल ऊतक किसे कहते हैं? पौधों में पाए जाने वाले जटिल ऊतकों का वर्णन करो। चौबीस नंबर प्रश्न है, पराध्वनि सूचक के विषय में लिखो अथवा मच्छरों की आवाज़ शेर की आवाज़ से तीखी क्यों होती है? पराश्रव्य तरंगों के कोई चार उपयोग लिखिए। और लास्ट प्रश्न है आपका, खाद का क्या अभिप्राय है, यह कितने प्रकार की होती है अथवा सिंचाई से क्या अभिप्राय है, सिंचाई के मुख्य स्रोत समझाइए। तो ये थे सारे क्वेश्चन जो आपके पेपर के अंदर भी आ सकते हैं। तो फटाफट से सारे प्रश्नों को देख लीजिए, याद कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.